भूम्यार गाउं छोड़ा नहीं जमीन छोड़ा नहीं बच्चे पैदा करना छोड़ा नहीं तो आखिर संख्या घटा तो कैसे घटा भूमिहार जाती से आने वाले कई नेता भी कर रहे हैं आम लोग भी कर रहे हैं कि आखिर जिस जाती की आबादी 1931 के जातीय गनना के दोरान जादा थी उस जाती की गनना जब वर्ष 2023 में होती है तो उसकी संख्या कम कैसे जाती है और इसी को लेकर कि अब भारतिय जनता पार्टी ने नितीश सरकार पर कई गंभीर आरोफ लगाए हैं और आरोफ लगाने वाले कोई और नहीं बलकि भारतिय जनता पार्टी के प्रभक्तार डॉक्टर राम सागर सिंग हैं जिन्होंने कहा है कि नितीश कुमार ने जान बूझ करके भुमिहारों के साथ इस प्रकार का बरताओ किया है दरसल भुमिहार जाती से आने वाले डॉक्र राम सागर सिंग ने अपनी जाती की संख्या इस सरजातिय सर्वे में कम होने के बाद शागर सिंग क्या कह रहे हैं बुमिहार गाओ छोड़ा नहीं जमीन छोड़ा नहीं बच्चे पैदा करना छोड़ा नहीं तो आखिर संख्या घटा तो कैसे घटा जब बिहार जार्खन और उरिशा एक था उरिशा में हमारी संख्या नहीं भूम्यारों का जार्खन में कम संख्या यहां तो बढ़ना चाहिए था इस गन्ना में लेकिन आपने कौन से विधा लगा करके संख्या घटाने का काम किया है बिहार की जन्ता आपसे जवाब मांगती है दरसल बिहार में अगर हम बात करें तो सामाजिक और राजनितिक रूप से भुमिहार काफी सक्रिय रहते हैं ऐसे में जाती सर्वे से पहले तक भुमिहार की आवादी को लेकर के जो दावा किया जाता था उसे सर्वे रिपोर्ट में बरा जटका लगा है जातिये सर्वे के मुताबिक बिहार में भुमिहारों की आवादी 2.85% है वहीं अगर हम वर्स 1931 की जातिये सर्वे की बात करें तो उस समय बिहार में भुमिहारों की आवादी कई 3.6% की आजपास थी ऐसे में आबादी में हुई इस बड़ी कमी को लेकर के अब भुमिहार जाती के कई नेता सवाल उठा रहे हैं और ऐसा ही सवाल अब भाजपा ने भी उठाया है और नितीज सरकार को कटगरे में खड़ा किया है और नितीज सरकार को कटगरे में खड़ा करते हुए यहां तक कहा गए है कि बिहार में पिछले कुछ समय के दोराँ जो अलग-अलग छेत्रों में विधान सभा के उपचुनाओं हुए और इन उपचुनाओं में नितीज कुमार, जनतादल उनाइटेड और महागटवंधन क खिराब जिन जातियों ने मुखरता के साथ नितीज का बिरोध किया, उनकी संख्या इस जाती सर्वे में जान बूझ कर कम कर दी गई है। और इसे लेकर के ही भाजपा ने नितीज कुमार से पूछा है कि आखिर नितीज कुमार ऐसी कौन सी विधा जानते हैं जिसमें भु अगर हम बिहार में की सियासत में भुमिहारों की बात करें तो मौझूदा समय में बिहार में जो भुमिहार हैं वह राजनितिक तोर पर तमाम दलों में सक्रिये हैं। मौझूदा समय में बिहार में जो विधान सभा है वहां भुमिहारों की विरादरी के करीब 21 विधायक ह वहीं तीन लोग सभा के सांसद हैं इसके अलावे अगर हम भारती जिनता पार्टी के जो मुख्य विपक्षी दल है उसकी बात करें तो यहां नेता प्रतिपक्ष के तौर पर विजय कुमार सिन्हा भी भूमिहार जाती से आते हैं इतना ही नहीं सत्तापक्ष यानि कि नितिश कुमार के पार्टी जदियू के राष्टे द्यक्ष ललन सिंग भी भूमिहार जाती से हैं और कॉंग्रेस के बिहार प्रदेश अध्यक्ष भी अखिलेश सिंग भी भूमिहार भी रादरी से आते हैं नितिस केमिनेट में एक प्रभावसाली मंत्री माने जाने वाले विजय चोधरी भी भुमिहार विरादरी से आते हैं तो ऐसे में भारतिय जनता पार्टी के प्रवक्ता डॉक्टर राम सागर सिंग ने आग यही एक बड़ा सवाल उठाया है कि एक और 1931 की जनगरना के बाद बिहार में न तो बिहार चे उस तर पर भुमिहारों ने बिहार छोर करके बाहर गए हैं न तो उनकी संख्या में कम हुई है बलकि हर जगह उनकी परिवार हैं उनकी संख्या बढ़ गई है तो उसके बाद भी आखिर ऐसा कैसे हो गया कि एक और गाउं गाउं में भुमिहारों की संख्या बढ़ती हुई दिख रही है तो जातिये सर्वे रिपोर्ट में भुमिहारों की संख्या कम गई क्या यह जान बूच करके किया गया है तो भारते जंता पार्टी ने आज भुमिहारों की संख्या घटने के सवाल को ले करके नितीज सरकार पर यह एक बड़ा आरोप लगाया है